नंबर 1 शो था shaktiman, और हो भी क्यों ना, भारत का पहला सुपर हीरो शो जो था। बच्चे इसे देखने के लिए बेताबी से इंतजार करते थे, लेकिन फिर कुछ हुआ ऐसा कि अचानक से बंद करना पड़ा ये शो। इसके पीछे साजिश थी या फिर कोई और सच्चाई, जानते हैं। इस शो के मुख्य किरदार में मुकेश खन्ना थे, जो कि इस शो के निर्माता भी थे। शो की दीवानगी ऐसी थी कि बच्चे कई घंटों पहले ही टीवी के सामने बैठ जाते थे। इन्वर्टर जो कि आज आपको लाइट चले जाने पर अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई देते हैं, उस समय किसी किसी के घर हुआ करते थे। बिजली चले जाने की सिचुएशन में जिनके घर पर इन्वर्टर होते थे वहां बच्चों की फौज दौड़कर पहुंच जाती थी। किसान अपने ट्रैक्टर की बैटरी से टीवी चलाया करते थे और जब यह शो बंद हुआ तो बच्चे बहुत परेशान भी हुए। शुरुआत में shaktiman शनिवार की सुबह और मंगलवार को शाम को आता था। उस समय ये शो प्राइम टाइम में ना होने के बावजूद भी काफी हिट होने लगा। उस समय निर्माताओं से दूरदर्शन 3,80,000 रुपए प्रसारण फीस लेता था। फिर दूरदर्शन ने शो को रविवार को दिखाने का निर्णय लिया और फीस को बढ़ाकर 7,80,000 रुपए कर दिया। जैसे जैसे shaktiman लोकप्रिय हो रहा था, वैसे वैसे दूरदर्शन और पैसा बढ़ाने लगा। अंत में दूरदर्शन ने फीस को बढ़ाकर 16 लाख रुपए कर दिया। इतनी बड़ी रकम को लेकर दोनों पक्षों में विवाद होने लगा। shaktiman को लेकर इस तरह की खबरें भी आने लगी कि कुछ बच्चे जानबूझकर छत से कूदने लगे कि shaktiman उन्हें बचाने आ जाएगा। बच्चों की मनोदशा पर बुरा प्रभाव पड़ रहा था। और नए नए टीवी चैनल खुलने लगे, क्योंकि सास भी कभी बहू थी, कहानी घर घर की, इंडियन आइडल, कौन बनेगा करोड़पति, जस्सी जैसी कोई नहीं जैसे टीवी सीरियल आने की वजह से दर्शकों की रुचि में कमी आने लगी। आपको shaktiman शो कैसा लगता था और लाइट चले जाने पर आप क्या करते थे, ये बात हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताना।